पंचुकला में आज भारते किसान यूनियन के नेता गुर्णाम सिंग चडूनी की तिसली जुबान जाती विशेश के लिए दिया बयान हर्याना के पूर्वो मुख्य मंत्री भूबेंदर सिंग हुड़ा द्वारा ब्रामन समाच के व्यक्ति को उप मुख्य मंत्री बनाई जाने के विवादित बयान पर सियासत हुई तेज, भाड़ते किसान उनिन के नेता गुरणाम सिंग चडूनी ने भूपेंदर सिंग हुड़ा पर साधा निशाना छांगे हुड़ा करते हैं जातीबाद की राजनिती और जातीगत जहर घुल रहे हैं अगर मुख्यमंत्री किसी को बनाना ही है तो किसी किसान के बेटे, मजदूर के बेटे या आम आदमी को मुख्यमंत्री बनाएं इस दोरान उन्होंने एक जाती विशेश का नाम लेकर उप मुख्यमंत्री बनाई जाने की बात कही आपको बता दे कि आज मनरेगा मेट मजदूर यूनियन के धरने पर भारते किसान यूनियन के नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने पहुँचकर अपना समर्थन दिया उनके साथ आए निताओं ने भी मनरेगा मैट मजदूर यूनियन के अद्यक्ष समुंदर सिंग को अपना समर्थन दी और सरकार से मांग की है कि वहें उनकी मांग को पूरा करें उन्होंने कहा कि सरकार इन्हें इनकी एक दिन की मजदूरी 600 रुपै दे और जब भी किसी मजदूर की मृत्यू हो जाती है तो इसको 25,000 की बजाए 25,000 लाग देने की घोशना करे सरदार गोर्णाम सिंग चडूनी ने कहा कि सरकार से आज हर वर्ग दुखी है इसलिए सभी वर्गों को धरने पर बैठना पड़ रहा है और जो मजदूर है वह भी किसान का साती ही है मेरी सरकार से मांग है कि इन मजदूरों की मांगों को जल्द से जल्द पूरा किया जाए काम को कोई काम करते है अगर वह पे कोई हादसा हो जाता है प्रमात्मा को प्यारा हो जाता है उसको केवल वो 25,000 र्पेвой देरें सरमना की है कम से कम 25,000 ञ लाक रुपे मांग रहे हैं बिए उसका परिवार को जिंदकी चलानी चला बात सुनने के लिए ही पोई आज तर नहीं है यहां पे बैठे हैं अनसर पे बैठे हैं जाना तेली पे रखते बैठे हैं और हम आज इनकी स्पोर्ट करने के लिए आए हैं सरकार को बताने के लिए आए हैं कि यह अकेले नहीं हैं देश का किसान हरियाने का किसान भी इनके सा किसान के साथ ने और जहें किसान को दिकात आएगी तो कि यह रिधान पर कितने युद्धा लिये प्रिक पर की सब गिनाये मोगिशे और मिलायई और शांद भर बचशे मुझें जबरें段े इसे सरकार को हैं वो आशावर क्या से हो बशारे कितने दिनों से बैठे हैं कोई सुनता ही नहीं यहां देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ हज़र ने यहां पर चल रहे हैं सरकार का क्या काम होता है सरकार को जंता की बात सुनें और जंता के समाधान करना होता सरकार इसलिए तो बनाई जाती है सरकार इसलिए थोड़ी बनाई जाती है कि जब हम मजबूर हो जाएंगे तब सुन लेंगे अगर आप मजबूर नहीं कर सकते तो हम नहीं सुनेंगे अलशन पे बैठे हैं आठ दिन से तो भी सरकार नहीं सुन दिया, सारा बेंकों का पैसा उनको दान कर दिया, सारी कमपनियां के हवाले कर दी, सारी देश की प्रपर्टी, बंदरगाहे, रेलवे, कमपनियां, बेंक, सब उनके हवाले कर दीए, पंजी पतियों की सरकार है, यहां मजदूर, यहां किसान, यहां शुका दुकानदार, सब का जो है वो शोशन हो रहा है और अब तो पढ़ते पढ़ते भई पत्र का रो कभी नमबर पढ़ गया एक अपने पूरे मुख्वंत्री उपंदर सिंक उड़ा जी ने का है कि डिप्टी सीम ब्रामन को मणा हुआ इस पर क्या रहा रखते हैं देखिए हम आके यहीं मरते हैं ह हम जाती वाद का इतना हमें बढ़ावा देते हैं ये जाती वाद पे धरम बाद पे बस हम महीं उचके रह जाते हैं अब ब्रामन को बनाने से का सारे ब्रामन अमीर हो जाएंगे जाट को बनाने से का सारे जाट अमीर हो जाएंगे अगर चमार बना दिये तो क्या सारे चमा चलनी चाहिए चुणाओं में वो चलनी चाहिए आर्थी के मुद्दों की कियी करोड़ लोग हमारे देश में भुक्खे क्यूं है उन भुक्खों में से किसी को भुक्खे मंतरी बनाएं बनाएं सुआद आजाए बात का ये किसी किसान को जो है जो टोटे में किसान हो एक तो किसान होता है जैसे वो बीजे प्योड़ा मंतरी नहीं दा पी छे छे हिजार क्रोर का छे हिजार एक कड़का मालिक है वो किसान नहीं जो किसान हो दो एक कड़का मालिक है मेरे पर इन मतलगा देना कि अपने आपको बोल रहा है तो बनाएं मुख्यमंतरी उप मुख्यमंतरी की हो मैं तो यह कहते हैं मुख्यमंतरी बनाएं सुआदा इबात का रिजर्वे सरगर देनी है न दें ग्रीब को दें जिसके पास खाने को कुछ नहीं है उसको बनाएं मुख्यमंतरी उसको बनाएं मंतरी किसान जिसके पास कुछ नहीं है फाल सी खाने को फिर रहे उसको बनाएं मुख्यमंतरी उसको बनाएं को मंतरी तो यह क्या करते हैं यह तो बस उन्हीं का चल रहा है आप से में आप कैदिया प्रामन को बनाएंगे बस बेकुफ हो के हम लगे रहेंगे पिछे या उनको गालिया देनी जुरू करते हैं तो इस चीज से हमें उपर उखना पड़ेगा औरे जनता को जो है वो समझने के जरूर्ट है कि हम पैसे बाड़े को बोट ना दें जाती बोट ना दे धर्म पे बोट है हम काम पे बोट है हम और चीक मुद्धों को अपने एक किसान मेरा चल रहा है इसार में मुख्य मंतरिया जोहां गए हैं लेकिन वहां पर धारक 144 लगा दी गई है क्या कहना चाहिए जन्समाद के ले गए है किसान की बात बताई आपने मिल्ले में गए है दारक सोचवड़ी लगा दी है आएरन जारे की बात मिल्ले में गए है दारक सोचवड़ी लगा दी है पताख लगई है वो वहां मेरे जैसे कहीं किसान लिटर पहुंच जाएंगे स्वाल कूश है ये लगा रहे हैं वो स्वाल जो आप से कि वो प्रेस्गल प्रेस्टू करको दो कर देयें को नहीं ये जो गाउंस जाए मिल्गारे हैं जनस्वाद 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 नीए हो невहाई है जनस्वाद है जनस्वाद है जितने बहुनrau कैसफ mów यह कर लगे तो पहली प्रड़को उसको नजर बंद कर लेते हैं घर में को ये ना जाए अरे बैस स्वाल तो स्वाल करने वाले करें कि अब चरी बोली जनता को फिर क्या पूश रहे हो अगर आपको जुआ भी नहीं देना और लगाया महा मिला कृशी मिला और दारा चुआने दूर के मर हैं कि मेरे काल से तो कोई इनसानियत नहीं है ये सरकार तो केवल जो है वो एक एक आदमी को टोटे में बढ़ी हुई है वा तो ये को हुआ है क्यों लोग कांगरेस से दुखी थे बाइस किसको बनाएं चलो इनी को बना दो बना दिये और जातिवाद भाद भर धर्वाद लोगों को ये था कि ने ने से हैं ने ने मिया जादा आला आला करता है ये सद बहुत कुछ करेंगे इन्होंने मरोड कार दी सारी अब लोग करने लगे हो ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें